यार जब से बोर्ड का पेपर स्टार्ट हुआ है ना, तब से मुझे इतना टेंशन हो गया कि तू पूछ मत। रात को मुझे नींद ही नहीं आती है, पूरी रात मेरी ये सोचने में निकल जाती है कि मैं कल पेपर में क्या लिखूंगा। और जब मैं पढ़ने बैठता हूँ तभी मेरे किसी दोस्त का कॉल आ जाता है क्रिकेट खेलने के लिए। अब तो मुझे ये बता कि मैं पढ़ाई करूं या क्रिकेट खेलूं। मैं तुझे सिर्फ इतना ही कहूंगा कि तू क्रिकेट खेल, क्योंकि पढ़ाई तो तेरे बस की है नहीं, तो क्या ही फायदा झूठ में पैसे बर्बाद करके। और रही बात बैट बॉल की, तो वो मैं तुझे दिलवा दूंगा तेरे घर वालों से बात करके। अबे साले, मेरा बोर्ड का पेपर चल रहा है और तू मुझे क्रिकेट खेलने के लिए बोल रहा है। कम से कम तुझे ये तो बोलना चाहिए कि भाई तू सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दे, क्रिकेट विकेट के चक्कर में मत पड़। लेकिन तू मुझे ऐसा क्यों बोलेगा? तूने तो मुझे कभी अपना दोस्त ही नहीं समझा। मेरे कहने का मतलब वही था कि तू पढ़ाई पे ध्यान दे, फोन के चक्कर में मत पड़। यार जब मैं हगने भी बैठता हूँ ना, तब भी मैं सिर्फ पढ़ाई के ही बारे में सोचता हूँ, और जब मैं पढ़ने बैठता हूँ तब मेरे से एक दो ही पेज पढ़े जाते हैं, उसके बाद मेरा मन ही अड़ जाता है पढ़ाई से। अगर मैं सच बोलूँ तो मुझे पढ़ने का मन ही नहीं करता है। देख मैं तुझे एक बात बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना। पढ़ाई में मन किसी का नहीं लगता है, लेकिन हमें अपना मन लगाना पड़ता है पढ़ाई में, क्योंकि अगर हम पढ़ेंगे नहीं तो हम होशियार कैसे होंगे, और अगर होशियार नहीं होंगे तो हम जॉब कैसे पाएंगे, और अगर जॉब नहीं पाएंगे तो हमारी कॉलोनी में इज्जत कैसे बढ़ेगी। वाह क्या लेक्चर दिया है तूने, मान गया मैं तुझे। जो बात तू उसे समझा रहा है वही बात तू खुद समझ गया होता तो आज तुझे सब्जी मंडी में जाके सब्जी नहीं बेचनी पड़ती। तो इसमें गलत क्या है? मेहनत करके कमाता हूँ, किसी का हक मार के तो नहीं ना खा रहा हूँ मैं। और तू मुझे एक बात बता, तू कौन सा काम करता है? मैं एप्पल की कंपनी में काम करता हूँ, लेकिन तू क्या जाने एप्पल के बारे में। तुम पढ़े लिखे लोगों का यही ना है, किसी भी कंपनी में काम पा जाते हो, और हमें देखो सब्जी बेचते हैं। अब रुक भी जा, एप्पल की कंपनी में काम करता हूँ, इसका मतलब ये है कि मैं सेब का ठेला लगाता हूँ। कहीं तू आईफोन वाला एप्पल तो नहीं ना समझ गया? तो ऐसे बोलना कि मैं ठेले पे सेब बेचता हूँ, क्या जरूरत थी एप्पल कहने की? तू भी मेरे ही कैटेगरी का है, फर्क सिर्फ इतना है कि मैं जमीन पे बैठ के बेचता हूँ और तू ठेले पे बेचता है। यार मेरा बोर्ड का पेपर चल रहा है और तुम दोनों आपस में बहस कर रहे हो, कम से कम मुझे समझाना तो चाहिए कि भाई अच्छे से पढ़। देख मैं सिर्फ एक ही बात जानता हूँ कि पढ़ाई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इंसान के जीवन में। अगर तेरे घर वाले तुझे पढ़ा रहे हैं तो तेरा भी तो फर्ज बनता है कि मैं अच्छे से पढ़ूं। अगर अच्छे से नहीं पढ़ेगा तो आगे चल के कुछ बड़ा भी नहीं कर पाएगा और ना ही जॉब पाएगा। और उस वक्त तुझे जाके पता चलेगा कि एजुकेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इंसान के जीवन में।